टूटा चश्मा बनवाने गया था दिल्ली, चंपई सोरेन। क्या धुंधला गई झारखंड के पूर्व सीएम की सियासी तस्वीर? जेएमएम छोड़ बीजेपी का जल्द थाम सकते हैं दामन। दरअसल झारखंड की सियासत में भूचाल लाने के बाद राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और झारखंड के मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता चंपई सोरेन दिल्ली से अपने घर सरायकेला पहुंच गए हैं। बीते कुछ दिनों से ऐसी चर्चा थी कि वो जेएमएम छोड़ भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकते हैं। हालांकि उन्होंने अभी तक इस बारे में कोई फैसला नहीं लिया है। सरायकेला पहुंचने पर चंपई ने कहा कि वो निजी काम से दिल्ली गए थे। चंपई सोरेन मंगलवार को फ्लाइट से राजधानी दिल्ली से कोलकाता पहुंचे और फिर वहां से सड़क मार्ग के जरिए अपने पैतृक गांव सरायकेला गए। इसी रास्ते से वो दिल्ली भी आए थे। चंपई सोरेन ने कहा कि वो अपने सोशल मीडिया पर किए गए भावुक पोस्ट पर अब भी कायम है। वहीं दिल्ली जाने के सवाल पर चंपई ने कहा कि वह निजी काम से दिल्ली गए थे। उन्होंने बताया कि उनकी बेटी और पोता दिल्ली में ही रहते हैं। पोते का चश्मा टूट गया था, जिसे बनवाने के लिए वो दिल्ली गए थे। अब चश्मा बनवाने दिल्ली गए थे, ये सवाल सबके मन में है और सब कह रहे हैं कि कुछ तो चंपई छुपा रहे हैं, जिसका खुलासा वो जल्द करने वाले हैं। इसी बीच मुख्यमंत्री की कुर्सी पर रहने के दौरान अपमान सहने के बाद कह चुके चंपई सोरेन जेएमएम में बने रहेंगे या बीजेपी में शामिल होंगे, इस पर सस्पेंस अभी भी बना हुआ है। सरायकेला में उन्होंने साफ किया कि वो राजनीति से संन्यास नहीं लेंगे, लेकिन उनके पास दोनों विकल्प मौजूद हैं। कई दिनों से कयास लगाए जा रहे हैं कि चंपई कुछ बीजेपी नेताओं के संपर्क में भी हैं, जिसके बाद इनका बीजेपी से संपर्क और जुड़ने का अनुमान तेज हुआ। वहीं कयास ये भी है कि वो अपना संगठन खड़ा कर सकते हैं जो कोल्हान क्षेत्र में मुख्य रूप से सक्रिय होगा। इसके अलावा अटकलें लगाई जा रही हैं कि अगले कुछ दिनों में चंपई बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। उन्हें रांची या जमशेदपुर में एक कार्यक्रम के दौरान पार्टी में शामिल कराया जा सकता है। इधर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कोल्हान क्षेत्र के विधायकों को एकजुट करने की कवायद शुरू कर दी है। माना जाता है कि कोल्हान क्षेत्र की कई सीटों पर चंपई सोरेन का बड़ा असर है। ऐसे में हेमंत सोरेन एक्टिव हो गए हैं। वहीं रास्ते में फोन पर पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि मैंने कभी नहीं कहा कि मैं भाजपा या बीजेपी में शामिल होने के लिए दिल्ली जा रहा हूं। मैं दिल्ली अपनी बेटी से मिलने के लिए गया था। मेरा पोता भी मेरे साथ था। वहां रक्षाबंधन में रुक गया था। मैंने किसी भी भाजपा के नेता से मुलाकात नहीं की। भाजपा में शामिल होने जैसी बात ऐसा कौन कह रहा है, मुझे नहीं पता। मैं अपने निजी काम से दिल्ली गया था, तो फालतू में इतना सोचना आप लोग बंद कीजिए। वहीं इसी चर्चा के कारण कांग्रेस, भाजपा और झामुमो के बीच बयानबाजी शुरू हो गई थी। तीनों पार्टी एक दूसरे को कोसने में लगी थी। हालांकि 15 अगस्त को बिरसा मुंडा स्टेडियम में एक बार फिर से अपने भाषण में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नाम नहीं लेना, अपने मुख्यमंत्री के कार्यकाल में किए गए कार्य को जनता के बीच रखना, भाजपा के बड़े नेताओं द्वारा मंत्री चंपई सोरेन की तारीफ करना आदि बातों ने सियासी अटकलों को हवा दे दी थी। पूरे झारखंड में इस बात की चर्चा होने लगी थी कि मंत्री चंपई सोरेन भाजपा में शामिल होने वाले हैं। जब वह दिल्ली चले गए तो इस चर्चा को और भी बल मिल गया। लेकिन ये सवाल अभी भी बरकरार है कि क्या चंपई सोरेन बीजेपी में शामिल होंगे, क्या वो कुछ बड़ा जो है उसका खुलासा करने वाले हैं, कुछ छुपा रहे हैं। इसको लेकर जो भी अपडेट हमारे पास होगी हम जल्द आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहें Sach Talks के साथ।